Hello friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 2022 की 25 महत्वपूर्ण पुस्तकें और उनके लेखक देखेंगे जो आपके सभी आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। तो इसलिए आप वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, द मैवरिक इफेक्ट पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर भी हो जाएगा Harish Mehta. The Maverick Effect पुस्तक के लेखक हैं हरीश मेहता। देखिए, इस बुक में जो नैसकॉम संस्था है तो उसकी एक निश्चित और आधिकारिक जीवनी दी गई है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो है, क्वीन ऑफ फायर नामक उपन्यास के लेखक कौन है? तो देखिए, ये जो उपन्यास है क्वीन ऑफ फायर, तो इसकी लेखिका हैं देविका रंगाचारी। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। देखिए, यह उपन्यास झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की कहानी की पड़ताल करता है। तो क्वीन ऑफ फायर की लेखिका हैं देविका रंगाचारी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन है, पुस्तक अष्टांग योग के लेखक कौन है? तो देखिए, ये जो बुक है अष्टांग योग, ये योग के बारे में लिखी गई है। तो इस बुक के लेखक हैं डॉक्टर सोनू फोगाट। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। तो याद रखना कि अष्टांग योग बुक के लेखक हैं डॉक्टर सोनू फोगाट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ए नेशन टू प्रोटेक्ट की लेखिका कौन है? तो देखिए, ये जो बुक है ए नेशन टू प्रोटेक्ट, तो इस बुक की लेखिका हैं प्रियम गांधी मोदी। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए, इस पुस्तक में पिछले दो वर्षों में कोविड संकट के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भूमिका पर प्रकाश डाला गया है। तो ए नेशन टू प्रोटेक्ट पुस्तक की लेखिका हैं प्रियम गांधी मोदी। याद रखना है, महत्वपूर्ण बुक है ये। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुस्तक how to prevent the next pandemic के लेखक कौन है? तो देखिए, इस बुक के लेखक हैं बिल गेट्स। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। आप सभी बिल गेट्स के बारे में जानते हैं, जो माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं बिल गेट्स, तो इस बुक के लेखक हैं how to prevent the next pandemic, तो इसके लेखक हैं बिल गेट्स। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुस्तक अटल बिहारी वाजपेयी किसने लिखी है? तो देखिए, ये जो बुक है अटल बिहारी वाजपेयी, ये भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के जीवन पर आधारित है। तो इस बुक की लेखिका हैं सागरिका घोष। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए, ये जो लेखिका हैं सागरिका घोष, ये एक पत्रकार हैं। इन्होंने इससे पहले एक बुक और लिखी थी जिसका नाम है Indira India's most powerful prime minister. तो ये दोनों जो बुक हैं अटल बिहारी वाजपेयी और Indira India's most powerful prime minister, इन दोनों पुस्तक की लेखिका कौन है? तो सागरिका घोष है। तो दोनों याद रखनी है, महत्वपूर्ण बुक है दोनों। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो देखिए ये जो बुक है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, तो इस बुक के लेखक हैं नवदीप सिंह गिल। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए आप सभी नीरज चोपड़ा के बारे में जानते हैं, ये भारत के जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक खिलाड़ी हैं, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2021 में गोल्ड मेडल जीता था। तो नीरज चोपड़ा के जीवन पर आधारित है ये book golden boy Neeraj Chopra, जिसके लेखक हैं नवदीप सिंह गिल। याद रखना है, महत्वपूर्ण बुक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक की लेखिका कौन है? तो देखिए ये जो बुक है फियरलेस गवर्नेंस, इस पुस्तक की लेखिका हैं किरण बेदी। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। आप सभी किरण बेदी के बारे में जानते हैं, भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन है? तो किरण बेदी ही थी और ये पुदुचेरी की पूर्व उपराज्यपाल भी रह चुकी हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, पुस्तक the power of the ballot travail and triumph in the elections की भूमिका किसने लिखी है? तो देखिए ये जो बुक है, इस बुक की भूमिका लिखी है भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। और देखिए ये जो बुक है the power of the ballot travail and triumph in the elections, इस बुक की भूमिका तो सुनील अरोड़ा ने लिखी है, लेकिन इस बुक के लेखक कौन है? तो विपुल माहेश्वरी और अनिल माहेश्वरी हैं। याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दस है, गौतम अडानी की जीवनी जिसका नाम है Gautam Adani the man who changed India किसने लिखी है? तो देखिए गौतम अडानी की जो जीवनी है Gautam Adani the man who changed India, तो इस पुस्तक के लेखक हैं आर एन भास्कर। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। तो याद रखना है गौतम अडानी की जीवनी का क्या नाम है? Gautam Adani the man who changed India, जिसके लेखक हैं आर एन भास्कर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक भारतीय संविधान अनकही कहानी किसने लिखी है? तो देखिए ये जो बुक है भारतीय संविधान अनकही कहानी, इस बुक के लेखक हैं राम बहादुर राय। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। तो याद रखना है भारतीय संविधान अनकही कहानी पुस्तक के लेखक कौन है? तो राम बहादुर राय हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, खेल विपणन पर भारत की पहली पुस्तक जिसका नाम है business of sports the winning formula for success को किसने लिखा है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा विनीत कार्णिक ने। तो देखिए खेल विपणन पर भारत की पहली बुक यानी कि स्पोर्ट्स मार्केटिंग पर भारत की पहली पुस्तक आई है जिसका नाम है business of sports the winning formula for success. तो इस पुस्तक के लेखक है विनीत कार्णिक, याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, द इंडिया स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है?
तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बिमल जलान। तो देखिए आप सभी जानते हैं बिमल जलान ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, जिन्होंने एक पुस्तक लिखी है द इंडिया स्टोरी. देखिए यह पुस्तक भारत के आर्थिक इतिहास पर केंद्रित है, जिसके लेखक है बिमल जलान। तो बिमल जलान ने कौन सी पुस्तक लिखी है? The India story. इसके बाद अगला क्वेश्चन है, रतन टाटा की जीवनी जिसका नाम है Ratan and Tata the authorised biography को किसने लिखा है? तो इसका आंसर ये हो जाएगा डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने। तो देखिए अभी हाल ही में रतन टाटा की एक आधिकारिक जीवनी पर किताब लिखी गई है जिसका नाम है Ratan and Tata the authorised biography. तो इस पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर थॉमस मैथ्यू, याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, Indomitable a working woman notes on work life and leadership पुस्तक की लेखिका कौन है? तो देखिए इस पुस्तक की लेखिका हैं अरुंधति भट्टाचार्य। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए यह जो पुस्तक है यह अरुंधति भट्टाचार्य की आत्मकथा है। और देखिए आप सभी जानते हैं अरुंधति भट्टाचार्य के बारे में, एसबीआई की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो अरुंधति भट्टाचार्य ही थी, तो याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुस्तक listen to your heart the London adventure किसने लिखी है? तो देखिए ये जो बुक है listen to your heart the London adventure, तो इस पुस्तक के लेखक हैं रस्किन बॉन्ड। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। देखिए रस्किन बॉन्ड ये भारत के काफ़ी प्रसिद्ध लेखक हैं, तो इन्होंने ये बुक लिखी है। इसी के साथ इन्होंने अभी 2022 में एक बुक और लिखी है जिसका नाम है little book of India celebrating 75 years of independence. तो ये दोनों बुक किसने लिखी हैं? रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Modi at the rate twenty dreams meet delivery पुस्तक किसके राजनीतिक जीवन पर आधारित है? तो इसका आंसर भी हो जाएगा नरेंद्र मोदी जी के। तो देखिए ये जो बुक है Modi at the rate twenty dreams meet delivery, तो यह पुस्तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पिछले 20 वर्षों के राजनीतिक जीवन को दर्शाती है। तो ये बुक नरेंद्र मोदी के राजनीतिक जीवन पर आधारित है। देखिए इस पुस्तक के लेखकों की बात करें तो इस पुस्तक को देश के जाने माने कई विशेषज्ञों द्वारा लिखा गया है, तो याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुस्तक crunch time Narendra Modi's national securities crisis के लेखक कौन है? तो देखिए इस बुक के लेखक हैं डॉक्टर श्रीराम चोलिया। तो इसका आंसर ए हो जाएगा, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुस्तक not just a night watchman my innings in the BCCI के लेखक कौन है?
तो इसका आंसर भी हो जाएगा विनोद राय। तो देखिए विनोद राय भारत के पूर्व ग्यारहवें नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग रह चुके हैं, जिन्हें कि वर्ष 2016 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो विनोद राय ने अभी हाल ही में 2022 में एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है not just a night watchman my innings in the BCCI. तो इस बुक के लेखक है विनोद राय, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पुस्तक द टेन ट्रिलियन ड्रीम के लेखक कौन है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा सुभाष चंद्र गर्ग। देखिए सुभाष चंद्र गर्ग ये भारत के पूर्व वित्त सचिव रह चुके हैं, जिन्होंने अभी हाल ही में एक बुक लिखी है जिसका नाम है the ten trillion dollar dream. तो इस बुक के लेखक हैं सुभाष चंद्र गर्ग। देखिए इस पुस्तक में 2030 के मध्य भारत को 10 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के सुधारों का सुझाव दिया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 है, the struggle for police reforms in India rural police to people's police पुस्तक किसने लिखी है? तो देखिए ये जो बुक है ये लिखी है प्रकाश सिंह ने। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, रिस्ट एश्योर्ड एन ऑटोबायोग्राफी के लेखक और सह लेखक कौन है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा गुडप्पा रंगनाथ विश्वनाथ और आर कौशिक। तो देखिए ये जो बुक है रिस्ट एश्योर्ड एन ऑटोबायोग्राफी, ये भारत के पूर्व क्रिकेट कप्तान गुडप्पा रंगनाथ विश्वनाथ की आत्मकथा है, जिसके लेखक ये स्वयं है और इसके सह लेखक भी हैं जिनका नाम है आर कौशिक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, India Africa relations changing horizons नामक एक नई पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका आंसर भी हो जाएगा राजीव कुमार भाटिया ने। तो देखिए ये जो बुक है भारत अफ्रीका संबंध चेंजिंग होराइजन्स, तो इसमें भारत अफ्रीका के संबंध के बारे में बताया गया है। तो इस पुस्तक के लेखक हैं राजीव कुमार भाटिया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 24 है, ए प्लेस कॉल्ड होम नामक उपन्यास किसने लिखा है? तो देखिए ये जो उपन्यास है ए प्लेस कॉल्ड होम, तो इस उपन्यास की लेखिका हैं प्रीति सेनॉय। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 25 है, here your self नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा प्रेम रावत ने। तो देखिए ये जो बुक है here your self, तो इस पुस्तक के लेखक हैं प्रेम रावत। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये थी 2022 की 25 महत्वपूर्ण पुस्तकें जिनके मैंने आपको लेखक बताए। अब चलिए आज का क्वेश्चन देख लेते हैं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो यहाँ पर आज का क्वेश्चन है, विंबलडन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। देखिए, विंबलडन ओपन 2022 का एक पूरा वीडियो मैंने इससे पहले अपलोड कर दिया था। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के लास्ट में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से जाकर 2022 के सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स के वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।